एवरीवन, सबको मेरी आवाज़ आ रही है?
Good evening sir.
Topic topic हम लोग स्टार्ट करें। गुड इवनिंग दिया। टॉपिक स्टार्ट करें एवरीवन। पेंडिंग टॉपिक्स हमारे पास क्या क्या है, मैंने आप लोग को बताया था। ACL concept, ACL concept, access control list, या आप इसको पैकेट फिल्टरिंग फायरवॉल मेथड आप बोलते हो, एफएचआरपी एंड आईपीवी सिक्स, ये टॉपिक्स हमारे पास पेंडिंग है। ओके, सोमेश्वर, सुमित, कमलकांत,
Yes sir.
आज हम लोग डिस्कशन कर सकते हैं, हम लोग डिस्कशन करते हैं आज, वेट, ओके, आज एक, एक इंटरेस्टिंग टॉपिक हम लोग डिस्कशन करते हैं, वो है एफएचआरपी। पहले हम लोग इस पे बात कर लेते हैं, एफएचआरपी। इस टॉपिक पे डिस्कशन स्टार्ट करें। कमलकांत, सोमेश्वर, सुमित, टॉपिक, टॉपिक है आपका एफएचआरपी कॉन्सेप्ट। अब एफएचआरपी कॉन्सेप्ट की रिक्वायरमेंट क्यों है, तो मैं एक सिनेरियो क्रिएट कर रहा हूँ, ठीक है। अब आपको इतना, अ, राउटर और स्विच कॉन्फ़िगरेशन करना आ गया है कि आप एक नेटवर्क डिज़ाइन कर सकते हो, राइट। अगर आपके पास कुछ कंप्यूटर्स हैं, फॉर एग्जांपल एक स्विच है आपके पास और ये कुछ कंप्यूटर्स हैं लैन के साइड में, और ये स्विच आपका किसी राउटर से कनेक्टेड है, फॉर एग्जांपल राउटर से ये कनेक्टेड है। अब एक इंटरफेस आपका फॉर एग्जांपल zero slash zero interface, ये आपका लैन इंटरफेस हो गया। आईपी आप यूज कर रहे हो one ninety two one sixty eight ten dot one slash twenty four. और दूसरा इंटरफेस आपको क्या दिख रहा है, ये आपका interface for example fast ethernet zero slash zero, इसको आप यूज कर रहे हो as a public facing interface. तो मैं यहाँ पे आईपी लिख लेता हूँ ninety nine dot ninety nine dot ninety nine dot hundred slash twenty four. So router configuration करना आपको आता है, स्विच कॉन्फ़िगरेशन करना आपको आता है। राउटर पे आपने इंटरफेस कॉन्फ़िगरेशन कर लिया, डिफ़ॉल्ट राउट कॉन्फ़िगर कर लिया towards ISP side, ISP side NAT भी आपको कॉन्फ़िगरेशन करना आता है। अगर ट्रैफिक आपकी प्राइवेट नेटवर्क से, कि आपका प्राइवेट नेटवर्क पोर्शन हो गया, अगर ट्रैफिक आपकी प्राइवेट नेटवर्क से ट्रैवल कर रही है पब्लिक नेटवर्क की तरफ, तो आपको नेट भी कॉन्फ़िगरेशन करना है।
मेरा पॉइंट यहाँ पे ये है कि इस टोपोलॉजी पे सब कुछ आपने प्रॉपर कॉन्फ़िगरेशन किया है और ये जो इनसाइड मशीन है इनके लिए डिफ़ॉल्ट गेटवे की आईपी 192.168.10.1 आपने कॉन्फ़िगर कर लिया और ट्रैफिक बड़े आराम से ट्रैवल कर रही है इस राउटर के through. Okay Kamalkant, Someshwar, Sumit,
Yes sir.
अब यहाँ पे जरा सोचो आप, अगर ये इंटरफेस आपका डाउन हो गया तो लैन इंटरफेस, या आपका ये बॉक्स डाउन हो गया तो, अगर ये बॉक्स आपका डाउन हो गया तो आप क्या करोगे? आपकी LAN connectivity, LAN user internet की तरफ जा नहीं सकते। और अगर ये डाउन हो रहा है तो आप क्या करोगे? आप सर्च कर रहे हो, ट्रबल शूट करने की कोशिश कर रहे हो, उसके बाद आपको पता चल रहा है कि वो राउटर डाउन हो गया है, राउटर का इंटरफेस डाउन हो गया, कुछ प्रॉब्लम आ गई, फिर उसको आप उसको ट्रबल शूट कर रहे हो। तो यहाँ पे अगर आपका लैन इंटरफेस डाउन हो गया, पूरा बॉक्स आपका डाउन हो गया, तो आपकी कनेक्टिविटी लॉस हो गई। तो आपने बैकअप के लिए क्या किया? बैकअप के लिए नेटवर्क के अंदर एक और राउटर यहाँ पे आपने डिप्लॉय कर लिया। तो ये आपका R2 हो गया और ये आपका R1। दूसरा राउटर आपने क्यों लगाया है? For backup. तो ये मैंने एक स्विच यहाँ पे लगा दिया, लेयर टू स्विच। ये आपके नेटवर्क का स्विच है, आईएसपी कनेक्शन आपका यहाँ पे हिट हो रहा है, टर्मिनेट हो रहा है, और ये आपका आईएसपी पोर्शन, ये आपका लैन पोर्शन हो गया। सो, दूसरा राउटर मैंने किस लिए ऐड किया है? For backup, for backup. अब इस राउटर पे कॉन्फ़िगरेशन आपने कर लिया, फॉर एग्जांपल आपने लैन इंटरफेस कॉन्फ़िगरेशन कर लिया, fast ethernet zero slash zero, fast ethernet zero slash one. अब जैसे आप कॉन्फ़िगरेशन यहाँ पे कर रहे हो, अच्छा इससे पहले एक और सिनेरियो आप देखो, मान लो वेट, अगर आपके पास एक ही राउटर होता तो ठीक है, चलो इसको काम करते हैं, इसको इसको हटाते हैं। अभी मैंने कहा मेरे पास एक ही राउटर है, कमलकांत, सोमेश्वर, सुमित, आपके पास एक ही I S, एक ही राउटर है आपका और एक ही आईएसपी कनेक्शन है। तो आपने बैकअप के लिए एक और आईएसपी कनेक्शन मान लो आपने फॉर एग्जांपल लिया था, एक और आईएसपी कनेक्शन, दूसरे आईएसपी से आपने कनेक्शन ले लिया। अगर इस सिनेरियो में आपका अगर एक आईएसपी डाउन हो जाए तो दूसरा आईएसपी रिस्पॉन्सिबिलिटी कैसे लेगा? आईपी राउट याद है? आईपी राउट की कमांड डिफॉल्ट राउट आपने कॉन्फ़िगरेशन किया था, तो मैंने एक एंट्री कर ली इस रूट के लिए, दूसरी एंट्री कर ली मैंने किस किस रूट के लिए, फॉर this root.
और जब मैं दोनों रूट की एंट्री कर रहा हूँ तो एक रूट की एडी वैल्यू मैंने हायर रखी, आपको याद होगा जिस रूट की एडी वैल्यू लीस्ट होती है वो रूट आपका इंस्टॉल होता है इन राउटिंग टेबल। तो इधर रूट की एडी वैल्यू आपने फॉर एग्जांपल फाइव रखा हुआ है, इधर एडी वैल्यू आपने ट्वेंटी रखा हुआ है। तो इंस्टॉलेशन अपने दोनों दोनों डिफॉल्ट राउट की एंट्री आपने कर रखी है, दोनों का गेटवे सेपरेट है। बट आप चाहते हो ये आपका प्राइमरी होगा, तो अगर ये आपका इंटरफेस ये आपका इंस्टॉल होगा इन राउटिंग टेबल, बट अगर ये आपका डाउन होता है आईएसपी, ऑटोमेटिकली ये रूट आपका इंस्टॉल हो जाएगा। तो आईएसपी आईएसपी का तो बैकअप बना सकते हैं, क्यों कमलकांत, सोमेश्वर, सुमित?
Yes sir.
ISP का तो हम बैकअप बना सकते हैं। अगर आईएसपी आपका डाउन होता है तो आपने एक और बैकअप लिंक लेकर रखा हुआ है कि अगर वो डाउन होगा तो मैं बैकअप लिंक पे चला जाऊंगा। क्लियर है मेरी बात सुमित? सुमित? तो अब आते हैं इस पॉइंट पे, ठीक है, वेट। तो मैंने कहा आईएसपी कनेक्शन भी आपने लगा के रखा हुआ था, दो दो आईएसपी कनेक्शन, ठीक है। मैं इसको यहाँ से हटा रहा हूँ। अब मैं स्विच यहाँ पे लगा रहा हूँ कि मुझे लगा कि ये ये बॉक्स ही आपका डाउन हो गया, आईएसपी कनेक्शन नहीं, बॉक्स ही आपका डाउन हो गया, तो तो मैंने एक और राउटर यहाँ पे लगा के रखा है, आर टू आर टू दूसरा राउटर आपने लगाया है एज अ बैकअप। सो मैंने यहाँ पे एक स्विच लगा दिया। आईएसपी कनेक्शन अभी हमने एक टोपोलॉजी क्रिएट किया था, ये आपका लैन पोर्शन। अब ये जो राउटर है आप इस पे आईपी एड्रेस तो कॉन्फ़िगरेशन करोगे, आप आईपी एड्रेस तो आपको कॉन्फ़िगरेशन करना है। For example fast ethernet zero slash zero, ये आपका fast ethernet zero slash one four, okay wait, ये जीरो स्लैश हमने यहाँ पे वन लेना था, ये zero slash zero, zero slash one, zero slash zero. अब यहाँ पे मैंने आईपी एड्रेस कॉन्फ़िगर कर लिया, for example one ninety two dot one sixty eight dot ten dot slash twenty four. तो या तो आप इन दोनों कनेक्शन को आप एक ही आईएसपी से कनेक्ट कर लो, या आपको लगता है कि नहीं सर मैं मेरे पास आईएसपी आईएसपी के भी ऑप्शंस हैं, तो मैंने एक आईएसपी एक आईएसपी मैंने कनेक्ट किया एक राउटर के साथ, एक आईएसपी वन आपका, दूसरा आईएसपी कनेक्शन आईएसपी टू, तो आपने केबल अटैच कर दिया। अगर आपको ऐसा लगता है कि ठीक है एक एक आईएसपी कनेक्शन मैंने एक एक राउटर से कनेक्ट कर लिया, तो ये थोड़ा कॉस्टली आपके लिए हो जाएगा अगर दो आईएसपी कनेक्शन ले रहे हो। और या तो आप इसको ऐसे कर रहे हो कि मेरे पास एक ही आईएसपी कनेक्शन है, वो आईएसपी कनेक्शन मैंने कनेक्ट किया किसके साथ, एक स्विच के साथ, एक स्विच के साथ, ये लेयर टू स्विच है, और ये आपका आईएसपी पोर्शन। ओके, सो ये आपका, मैंने कहा ये आपका लैन इंटरफेस पोर्शन, ये आपका लैन पोर्शन। मैंने कहा अगर ये अगर इंटरफेस आपका डाउन होता है तो आप क्या करोगे, या आपका पूरा ये बॉक्स अगर डाउन होता है तो आप क्या करोगे? आपके पास दूसरा बैकअप, दूसरा बैकअप लिंक है ना आपके पास।
स्विच करेंगे सर दूसरे आर टू पे।
तो अब आप स्विच कैसे करोगे? रियल नेटवर्क में आप स्विच कैसे करोगे? मान लो अगर वो राउटर आपका डाउन हो गया, तो ये जो लैन के साइड में आपने 200 कंप्यूटर्स लगा के रखा हुआ है यहाँ पे, 200 कंप्यूटर, इन सब पे आपको डिफॉल्ट गेटवे की एंट्री चेंज करनी होगी। क्यों? यहाँ पे मैं डिफॉल्ट गेटवे की आईपी, यहाँ पे आईपी क्या है, 10.2। तो 200 कंप्यूटर लैन के साइड में हर एक कंप्यूटर पे जा रहा हूँ और डिफॉल्ट गेटवे की सेटिंग मुझे चेंज करनी है। आर वन आपका डाउन हो गया, तो मैं हर एक राउटर, हर एक कंप्यूटर पे जा रहा हूँ। डिफॉल्ट गेटवे सेट करने में अगर मुझे एक मिनट भी लगता है, 200 कंप्यूटर, जरा सोचो आप, लगभग तीन घंटे के बाद आप कह सकते हो कि आपका पूरा ये लैन पोर्शन, पूरा ये लैन नेटवर्क इस राउटर के थ्रू जा रहा है। ओके, थ्री आवर्स के बाद आप बोल सकते हो। तो आपने गेटवे की सेटिंग की टेन डॉट टू, ट्रैफिक आपका इधर से ट्रेवल कर रहा है और आप इस राउटर को आप ट्रबल शूट कर रहे हो। मान लो थोड़ी देर के बाद आपका जो, वेट, थोड़ी देर के बाद आपका ये जो राउटर है आर वन, ये फिर से अप हो गया, फिर से अप हो गया। तो फिर इसको आप ऐसे ले लो अगेन कि मेरे पास सेपरेट आईएसपी कनेक्शन है। एक आईएसपी कनेक्शन मैंने लिया था, एक आईएसपी कनेक्शन मैंने लिया था हंड्रेड एमबीपीएस का, और दूसरा आईएसपी कनेक्शन मैंने लिया था for backup, for backup, for backup. ये टेन एमबीपीएस का है, टेन एमबीपीएस। तो मैं कह रहा हूँ अगर ये राउटर जो डाउन हुआ था ये फिर से अगर अप हो गया तो मैं चाहूंगा ना सारी ट्रैफिक इधर से जाए, क्योंकि इसकी स्पीड कितनी है, हंड्रेड एमबीपीएस। और ये तो मैंने बैकअप इंटरनेट कनेक्शन लेके रखा हुआ है, ये जो कनेक्शन है मेरा टेन एमबीपीएस का। तो आपने टेन डॉट टू गेटवे की एंट्री कर दी, पूरी ट्रैफिक आपके इधर से जा रही है। थोड़ी देर के बाद अगर आपका आर वन फिर से अप हो गया तो क्या करोगे आप? सारे कम, सारे कंप्यूटर्स पे क्या चेंज करवा रहे हो आप कि डिफॉल्ट गेटवे चेंज करो फिर से जल्दी से, डिफॉल्ट गेटवे चेंज करो जल्दी से, क्योंकि अब हमें इधर से जाना है। क्यों दिन भर यही टास्क करेंगे हम? सिनारियो समझ में आ रहा है मैं क्या कह रहा हूँ?
हाँ सर। हाँ सर।
Yes sir.
Kamalkant, Sumit, Someshwar.
Yes.
तो फिर आपने गेटवे चेंज कराया अगेन टेन डॉट वन, एक दो घंटे आपको लगे गेटवे चेंज करने में। अब हर अब आप दो घंटे के बाद आप कह सकते हो सारे कंप्यूटर्स आपके आर वन की तरफ से जा रहे हैं। बट ये जो टास्क आप अभी कर रहे हो ये तो मैनुअल टास्क हो गया ना, ये मैनुअल टास्क हो गया। थोड़ी देर के बाद अगर ये डाउन हुआ फिर आप गेटवे चेंज करा रहे हो टेन डॉट टू, अब इधर से जाएंगे। दो तीन घंटे के बाद ये राउटर आपका फिर से अप हो गया, फिर आप गेटवे चेंज करा रहे हो। तो ये मैनुअल टास्क है, ये टास्क क्या आपका मैनुअल टास्क है। तो मैं यहाँ पे क्या कर सकता हूँ, यहाँ पे हम इन दोनों गेटवे को कंबाइंड करके, इन दोनों गेटवे को कंबाइंड करके, ये गेटवे आपके लैन पोर्शन, वेट, तो यहाँ पे हम क्या कर सकते हैं, यहाँ पे हम एफ एच आर पी का कॉन्सेप्ट यूज करते हैं। ये आपका रिडंडेंसी प्रोटोकॉल है, फर्स्ट होप रिडंडेंसी प्रोटोकॉल। तो यहाँ पे हम क्या करते हैं, इन दोनों लैन इंटरफेस को कंबाइंड करके, ये दोनों गेटवे की आईपी को कंबाइंड करके हम एक वर्चुअल आईपी क्रिएट करते हैं यहाँ पे, वर्चुअल आईपी। तो मैंने इन दोनों गेटवे को कंबाइंड किया और एक वर्चुअल आईपी क्रिएट किया। लैन के साइड में आप क्या यूज कर रहे हो, one ninety two one sixty eight ten का नेटवर्क। तो मैंने यहाँ पे डिसाइड किया वर्चुअल आईपी one ninety two one sixty eight ten dot two fifty four, और ये वर्चुअल आईपी मैं इन कंप्यूटर्स, मैं इन कंप्यूटर्स के डिफॉल्ट गेटवे में सेट करने वाला हूँ, one ninety two one sixty eight ten dot two fifty four. और जैसे ही आप इन दोनों इंटरफेस को कंबाइन कर रहे हो, जैसे आप दोनों, दोनों इंटरफेस, दोनों गेटवे को कंबाइंड कर रहे हो और वर्चुअल आईपी क्रिएट कर रहे हो, मैंने कहा उस वर्चुअल आईपी को आप कंप्यूटर्स पे दो सौ कंप्यूटर्स हैं उन पे आप सेट कर दो। बट जैसे आप कंबाइन कर रहे हो, यहाँ पे डिसाइड करना होगा, यहाँ पे डिसाइड करना होगा एक डिवाइस आपका एक्ट करेगा, एक डिवाइस आपका एक्ट करेगा as a active device, as a active, और दूसरा डिवाइस का एक्ट करेगा आपका एज अ पैसिव, या आप इसको स्टैंड बाय बोल सकते हो, stand by device. So F H R P के लिए हम यहाँ पे प्रोटोकॉल यूज करते हैं। जब आप ये कंबाइन करोगे तो आपको प्रोटोकॉल यूज करना होता है H S R P, V R R P and G L B P. ये तीन प्रोटोकॉल ऑप्शन आपके पास हैं। फॉर एग्जांपल मैंने H S R P use किया इस कॉन्सेप्ट के लिए, दोनों गेटवे कंबाइन किया, मैं H S R P concept use कर रहा हूँ। जैसे आपने H S R P concept use किया तो एक डिवाइस का रोल क्या होगा एक्टिव, और दूसरे डिवाइस का रोल क्या होगा स्टैंड बाय। ट्रैफिक आपकी किधर से ट्रैवल कर रही है, ट्रैफिक आपकी ट्रैवल करेगी थ्रू, थ्रू एक्टिव डिवाइस। और जैसे ये डिवाइस आपका ये, या अगर ये गेटवे आपका डाउन हुआ तो ये जो डिवाइस है आपका स्टैंड बाय डिवाइस, ये ऑटोमेटिकली क्या बन जाएगा, एक्टिव, और ट्रैफिक आपकी ऑटोमेटिकली ट्रैवल कर रही है इधर से। आपको गेटवे चेंज नहीं करना, क्योंकि आपने दोनों गेटवे कंबाइन करने के बाद एक आईपी डिसाइड किया है टेन डॉट टू फिफ्टी फोर। तो जैसे आपका एक्टिव बॉक्स डाउन होगा, जो स्टैंड बाय डिवाइस है वो क्या बन जाता है, एक्टिव, और ट्रैफिक आपकी ऑटोमेटिकली ट्रैवल कर रही है राउटर टू से। अब आपके लैन मशीन को नहीं पता, आपके लैन मशीन को, अ, थोड़ा सा इंटरप्शन मिल सकता है, बट अगेन उनकी ट्रैफिक जा रही है। क्लियर है ये कॉन्सेप्ट? सिनेरियो समझ में आ रहा है? इस कॉन्सेप्ट के लिए हम प्रोटोकॉल यूज करते हैं H S R P, V R R P और जी एल बी पी। अगर ये इंप्लीमेंटेशन हमें करना है तो H S R P and G L B P, ये दो प्रोटोकॉल जो आप देख रहे हो, H S R P, G L B P, ये सिस्को स्टैंडर्ड प्रोटोकॉल है, यानी सिर्फ इसको सिस्को डिवाइसेस पे आप यूज कर सकते हो। सिस्को का मल्टी लेयर स्विच है या आप सिस्को का राउटर आपके पास है, आप H S R P and G L B P concept को यूज कर सकते हो। वी आर आर पी क्या है आपका ओपन स्टैंडर्ड प्रोटोकॉल है, यानी अगर आप किसी, किसी और वेंडर के साथ काम कर रहे हो या आपके पास सिस्को का ही डिवाइस है, आप वी आर आर पी यूज कर सकते हो। ये ओपन स्टैंडर्ड प्रोटोकॉल है। और नेटवर्क के अंदर आपको सबसे ज़्यादा मिलता है वी आर आर पी। नेटवर्क के अंदर सबसे ज़्यादा मिलेगा आपको वी आर आर पी, क्योंकि नेटवर्क के अंदर सिर्फ सिस्को, सिस्को का डिवाइस तो होगा नहीं, अदर वेंडर का डिवाइस होगा, तो वहाँ पे आप एच एस आर पी और जी एल बी पी कॉन्फ़िगरेशन नहीं कर सकते। वहाँ पे आपको कौन सा यूज करना होता है method, V R R P protocol. So इसको मैं यहाँ से आपको क्लियर कर रहा हूँ। वेट, आई होप ये सिनेरियो पहले क्लियर हो गया होगा। Kamalkant, Someshwar, Sumit,
Yes sir.
Yes sir.
हाँ सर क्लियर है।
आई होप ये सिनेरियो क्लियर हो गया होगा। वेट, रेस्ट जो थ्योरेटिकल पोर्शन है वो मैं आपको स्लाइड से शो कर देता हूँ। वेट,
सर ये टैप ये टोपोलॉजी मेरे इधर है, एक एक्टिव और एक स्टैंड बाय, लेकिन ये एस डी
हाँ ये, हाँ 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 पूछिए पूछिए। हम्म,
ये एस डी वैन लिखा हुआ है उधर, एक में ग्रीन लाइट जलती है, एक में ब्लू लाइट।
तो आप फोर्टिनेट का डिवाइस यूज कर रहे हैं क्या?
पता नहीं सर, वो है तो सिस्को के स्विच लगा रखे हैं, लेकिन उसमें ना दो एस है, एक एक्टिव है और स्टैंड बाय पे है, और दो आई
नहीं नहीं, हाँ हाँ, नहीं तो आप, आप एस डी वैन यूज कर रहे हैं सिस्को के डिवाइस पे या फोर्टिनेट पे?
सिस्को के डिवाइस है सर।
हाँ, तो वहाँ पे एस डी वैन इम्प्लीमेंटेशन चल रहा है आपका, ठीक है,
अच्छा।
एस डी वैन चल रहा है।
और ये कॉमन कॉन्सेप्ट है कमलकांत, ठीक है। ये सिनेरियो आपको हमेशा मिलता है, किसी भी नेटवर्क में मिलेगा आपको। नाउ अब मैंने कहा एच एस आर पी, अब कुछ पॉइंट डिस्कशन कर लेते हैं यहाँ पे। एच एस आर पी और जी एल बी पी मैंने कहा ये दोनों प्रोटोकॉल आपके सिस्को स्टैंडर्ड प्रोटोकॉल है, यानी इनको आप सिर्फ सिस्को के डिवाइसेस पे यूज कर सकते हो। वी आर आर पी क्या है आपका, ओपन स्टैंडर्ड डिवाइस है, प्रोटोकॉल है आपका, यानी आप किसी भी वेंडर पे आप इसे यूज कर सकते हो। ओके, एच एस आर पी और जी एल बी पी ये मल्टीकास्ट एड्रेस यूज करते हैं। एच एस आर पी के अंदर वर्जन आता है H S R P version one, version two. अगर आप H S R P version one protocol आप यूज कर रहे हो सो वो मल्टीकास्ट एड्रेस यूज करता है two two four dot zero dot zero dot two, और अगर आप वर्जन टू यूज कर रहे हो तो वो यूज करता है two two four dot zero dot zero dot one zero two. Same multicast address use करता है G L B P. V R R P use करता है two two four dot zero dot zero dot eighteen. और ये जो प्रोटोकॉल्स हैं, मैंने आपसे कहा था कोई भी प्रोटोकॉल या तो टीसीपी पे काम कर रहा होगा या तो यूडीपी पे काम कर रहा होगा। तो ये जो प्रोटोकॉल्स हैं आपके H S R P, V R R P और जी एल बी पी, ये किस पे काम करते हैं, यूडीपी पे। प्रोटोकॉल का नंबर भी आपको दिख रहा है, यूडीपी का one nine eight five, V R R P, H S R P का one nine eight five, G L B P का three triple two, V R R P one one two. यहाँ पे टाइमर्स भी हैं आपके पास। टाइमर्स का रिक्वायरमेंट यहाँ पे क्यों है, जैसे मेरे पास यहाँ पे आर वन है और are to, ये मैंने स्विच ले लिया, तो मैंने कहा इन दोनों गेटवे को कंबाइंड करके आप एक वर्चुअल आईपी क्रिएट कर सकते हो और इसी वर्चुअल आईपी को आप यूज करते हो as a gateway for LAN computers. ठीक है, अब यहाँ पे क्या होता है, जैसे आप गेटवे, गेटवे को कंबाइन करते हो, ये गेटवे जो इंटरफेसेस है ये एक दूसरे को हेलो पैकेट भेजते हैं, hello packet keep alive message कि हेलो मैं एक्टिव हूँ, और दूसरा डिवाइस के आपका स्टैंड बाय मोड में। तो हेलो पैकेट ये एक्सचेंज कर रहे हैं, और हेलो पैकेट का टाइमर क्या होता है, थ्री सेकेंड। एच एस आर पी और जी एल बी पी इन दोनों का हेलो टाइमर और होल्ड डाउन टाइमर सेम होता है। So H S R P three second, G L B P three second. Hold down timer क्या है, होल्ड डाउन टाइमर, सो अगर आपका ये जो डिवाइस है आपका आर वन, ये आपका डाउन हो गया, तो are to कब तक वेट करेगा, are to अपने आप को एक्टिव बनाने के लिए कब तक वेट करेगा। सो होल्ड डाउन टाइमर क्या आपका टेन सेकेंड, वो टेन सेकेंड तक वेट करेगा। दस सेकेंड में अगर आपका आर वन फिर से रेडी है, अप है, तो वो एक्टिव ही रहेगा, अदरवाइज are to आपका मोड चेंज करेगा और वो क्या बन जाएगा as a active device. Yes Sumit, कोई क्वेश्चन है आपका?
सर ये एडवर एडवर्टाइजमेंट वाला आपने बताया क्या अभी? जो वन सेकंड है वी आर आर पी में।
फिर से पूछिए, फिर से क्या कह रहे हैं आप?
सर ये जो वी आर आर पी में जो एडवर्टाइजमेंट टाइम वन सेकंड है ये बता दिया क्या आपने? मिस हो गया है मुझसे।
अभी मैं ये एच एस आर पी बता रहा हूँ
ओके।
आप। ओके, सो मैंने कहा H S R P, H S R P और जी एल बी पी का जो हेलो टाइमर है वो थ्री सेकेंड का है, क्योंकि दोनों सिस्को स्टैंडर्ड प्रोटोकॉल है। एंड होल्ड ऑन टाइमर क्या आपका टेन सेकेंड, दोनों का सेम है, ठीक है। तो एच एस आर पी अगर आप पढ़ रहे हो तो जी एल बी पी के कुछ पॉइंट्स वहाँ पे क्लियर हो जाएंगे, जैसे हेलो टाइमर। V R R P protocol अगर आप यूज कर रहे हो तो उसका हेलो टाइमर सिर्फ एक सेकेंड का होता है, ओनली वन सेकेंड। HSRP और GLBP का हेलो टाइमर कितना है? थ्री सेकेंड का। अच्छा, ये डिफॉल्ट टाइमर है, अगर आपको चेंज करना है तो आप चेंज कर सकते हो। क्लियर? अब यहाँ पे एक पॉइंट, यहाँ पे वेट, यहाँ पे अगेन मैं दोनों डिवाइस को ले रहा हूँ। अब यहाँ पे एक पॉइंट आपको डिस्कशन करना है, क्या? राउटर रोल। राउटर रोल, अगर आप एचएसआरपी के साथ काम कर रहे हो तो एक राउटर को आप बोलते हो एक्टिव, और बाकी जितने भी गेटवे आपने लगा के रखे हैं राउटर्स को, सेकेंडरी गेटवे आपके बैकअप राउटर्स, बाकी जो राउटर्स हैं उनको आप यूज करते हो एज अ स्टैंड बाय। क्या बोलते हो आप उनको? स्टैंड बाय। यानी अगर एक और राउटर आपका आर थ्री, तो वो भी क्या होगा आपका? स्टैंड बाय। ये भी क्या है आपका? स्टैंड बाय। और एक राउटर का रोल क्या होता है? एक्टिव। अगर आप अगर आप वीआरआरपी के साथ काम कर रहे हो तो एक राउटर को हम बोलते हैं मास्टर। अगर मैं वीआरआरपी प्रोटोकॉल यूज कर रहा हूँ तो एक राउटर को आप बोलते हो मास्टर और दूसरे का रोल होता है क्या? बैकअप। एचएसआर में, एचएसआरपी में क्या यूज करते हो आप? Active stand by. VRRP में क्या है? Master backup. लेकिन अगर आप जीएलबीपी प्रोटोकॉल यूज कर रहे हो तो देखो जीएलबीपी प्रोटोकॉल क्या होता है? Gateway load balancing protocol. देखो हमारा सीसीएनए के अंदर जो डिस्कशन है एचएसआरपी और वीआरआरपी इंप्लीमेंटेशन है ओनली। क्लियर है मेरी बात एवरीवन?
Yes.
HSRP, HSRP and VRRP implementation है आपका सीसीएनए का part. GLBP gateway load balance, मैं इसका आइडिया आपको दे रहा हूं, बट इसका इंप्लीमेंटेशन आपका इन सीसीएनपी है। जीएलबीपी क्या होता है आपका? जीएलबीपी में देखो, अब अभी आपने देखा HSRP and VRRP। HSRP और वीआरआरपी में क्या है, एक राउटर आपका जैसे एचएसआरपी है, एक राउटर आपका एक्टिव राउटर है, दूसरा राउटर क्या आपका स्टैंड बाय। अगर आप वीआरआरपी यूज कर रहे हो तो एक राउटर आपका मास्टर है और दूसरा क्या है, बैकअप।
यानी आप एक टाइम पे सिर्फ एक गेटवे को यूटिलाइज कर सकते हो इन HSRP, इन VRRP। बट आपको लगता है कि नहीं, जितने भी गेटवे मैंने लगा कर रखे हैं मुझे सबको यूटिलाइज करना है, ठीक है। जैसे फॉर एग्जांपल मेरे पास आर वन, are to और मैंने एक और राउटर ऐड किया आर थ्री, तीन तीन गेटवे हैं मेरे पास, मुझे सारे गेटवे को एक साथ यूटिलाइज करना है तो आपको यूज करना होता है GLBP, gateway load balancing protocol. GLBP में क्या होता है? GLBP में आपका एक राउटर क्या होता है? AVG, और उसी राउटर को आप क्या बोलते हो? AVF। ये राउटर का रोल है। जैसे HSRP में क्या था? Active stand by, VRRP में क्या था? मास्टर बैकअप, GLBP में क्या है? AVG और AVF। सो GLBP के सिनेरियो में एक राउटर आपका बनता है AVG और वही राउटर आपका होता है AVF। बाकी सारे राउटर क्या होते हैं? AVF, AVF। सो AVG का मतलब क्या होता है? Active virtual gateway. Yes Sumit, कुछ पूछ रहा हूँ सुमित, कोई क्वेश्चन है आपका?
नहीं सर।
ओके, सो यहाँ पे एक राउटर आपका बनता है AVG और वही राउटर आपका बनता है AVF। बाकी सारे राउटर को आप क्या बोलते हो? AVF, active virtual forwarder, active virtual forwarder. So AVG क्या होता है? मैंने कहा GLBP हम यूज करते हैं किस लिए? सारे गेटवे को यूटिलाइज करने के लिए। यानी यहाँ पे हम लोड बैलेंसिंग टेक्निक को यूज करते हैं, लोड बैलेंसिंग टेक्निक। यानी ट्रैफिक क्या होगा यहाँ पे? यहाँ पे आप तीनों गेटवे को यूटिलाइज करते हो तो कुछ ट्रैफिक आपकी एक गेटवे से आ रही है, कुछ ट्रैफिक आपकी दूसरे गेटवे जा रही है, तो कुछ ट्रैफिक आपकी तीसरे गेटवे से जा रही है। तो यहाँ पे लोड बैलेंसिंग की टेक्निक यूज होती है। अब यहाँ पे डिसाइड कैसे होगा कि ये लोड शेयर कैसे होगा? तो जो आपका AVG राउटर है, जो आपका AVG राउटर है वो आपका कंट्रोलर होता है। जिस राउटर को आप AVG बनाओगे वो क्या होगा आपका? Controller router. कंट्रोलर का मतलब सारी ट्रैफिक वहाँ पे हिट कर रही है और वो उस लोड को शेयर कर रहा है बाकी गेटवे के साथ। सो, सो आप सारे राउटर को क्या बोलते हो? AVF, active virtual forwarder. But एक राउटर क्या होता है आपका? AVF तो होता है वो, साथ में क्या होता है? AVG, active virtual gateway. जो राउटर आपका AVG होगा वो उस, उस GLBP सिनेरियो में कंट्रोलर होगा, एज अ कंट्रोलर राउटर। यानी सारी लोड वहाँ जा रही है और वो उस लोड को शेयर कर रहा है बाकी गेटवे के साथ। क्लियर है मेरी बात? कमलकांत, सोमेश्वर, सुमित?
Yes sir.
मैं यहाँ पे ये सब डिस्कशन नहीं कर रहा हूँ कि कौन सा लोड बैलेंसिंग टेक्निक ये यूज करता है, राउंड रॉबिन क्या होता है, वेट मोड क्या होता है, ये सब हमारा टॉपिक नहीं है यहाँ पे, ठीक है। हाँ सुमित पूछो आप।
सर ये तीनों प्रोटोकॉल हम किसी भी राउटर पर रन कर सकते हैं या फिर उसमें भी फिर हमें देखना पड़ेगा कि ये इस क्लास का है ये उसका है?
आपने हेडफोन लगाया है क्या?
हाँ सर।
लगाया है पक्का?
लगा है सर, लगा है।
तो शायद आपने ध्यान नहीं दिया। आप बाहर है क्या?
नहीं सर, मैं डेली की तरह ही हूँ जैसे।
अच्छा, मुझे लगा आप बाहर हैं। अभी मैं बताया था एचएसआरपी और GLBP Cisco स्टैंडर्ड प्रोटोकॉल है, याद है?
हाँ सर, आपने बताया था दो स्टैंडर्ड आई हैं, एच एस आर पी और G L B P. V R P standard है।
और open standard, thank you so much, यही मैंने बताया था अभी जस्ट। तो क्लियर है आपको एचएसआरपी और जीएलबीपी आप?
नहीं तो मैं, मेरा बस ये था, मेरा बस क्वेश्चन ये था सर, जैसे कोई हाई एंड का राउटर होता है जैसे आपने बताया था, एक लोअर एंड के होते हैं, तो इरेस्पेक्टिव ऑफ लोअर एंड या हाई एंड हम ये तीनों प्रोटोकॉल या फिर दोनों प्रोटोकॉल जो सिस्को वाले हैं वो हम सिस्को राउटर पर रन करा सकते हैं, या फिर उसमें भी हमें देखना पड़ेगा कि भाई ये इस वाले राउटर पर रन नहीं होगा, ये हाई एंड वाले पे होगा।
हाँ हाँ। हम्म। हाँ, मैंने ऐसा कुछ बोला आपको?
मेरा क्वेश्चन ये था।
मैंने अपनी साइड से कुछ बताया आपको ऐसा कुछ?
नहीं।
तो सिंपल सी बात है, इस पर डिस्कशन करना बनता ही नहीं है। राउटर है, राउटर पे आपको इंप्लीमेंट करना है, कोई भी राउटर हो आपके पास।
ठीक है।
ओके, अगर कंडीशन है तो मैं आपको बताऊंगा, ठीक है। राउटर, किसी भी राउटर पे आप इसे यूज कर रहे हो, ये राउटर के राउटर का कॉन्सेप्ट है सुमित।
हाँ।
ओके,
ठीक है।
और शायद आपने फिर से ध्यान नहीं दिया, मैंने कहा आप इसे राउटर पे यूज कर सकते हो और मल्टी लेयर स्विच पे यूज कर सकते हो, याद है?
नहीं सर, स्विच वाला मुझे याद नहीं है, तो मुझे लगता है शायद मिस हो गया।
कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं। आप बादाम खाते हो?
<laughs> सर बादाम से तो फिर कुछ नहीं होगा।
कुछ नहीं होता है।
हाँ।
बादाम खाने से क्या होता है पता है आपको?
अ, बताइए सर।
बादाम खत्म होते हैं। चलिए टॉपिक पे आते हैं। ओके now Kamalkant, Someshwar,
Yes sir.
topic continue करें एवरीवन। ओके now सो मैंने कहा यहाँ पे रोल आपको क्लियर हो गया होगा, राउटर्स का रोल क्या होता है। अब नाउ ये डिसाइड कैसे होगा कि फॉर एग्जांपल अगर मैं एचएसआरपी में काम कर रहा हूँ तो ये डिसाइड कैसे होगा कि एक राउटर आपका, फॉर एग्जांपल ये दो राउटर मेरे पास है, R one and R two, तो ये कैसे डिसाइड होगा कि ये राउटर आपका एक्टिव होगा और ये राउटर आपका स्टैंड बाई, ये डिसाइड कैसे होगा? या अगर मैं वीआरआरपी में काम कर रहा हूँ तो एक राउटर आपका मास्टर और दूसरा राउटर आपका बैकअप, ये डिसाइड कैसे हो रहा है? जीएलबीपी में एक राउटर आपका एवीजी, और जो एवीजी है वो सिंपल सी बात है, वो मैंने बताया वो एवीएफ भी होगा, तो एक राउटर कैसे एवीजी होगा, बाकी सारे एवीएफ होंगे। तो उसके लिए आप यूज करते हो प्रायोरिटी वैल्यू का कॉन्सेप्ट। प्रायोरिटी वैल्यू, जिस डिवाइस की, जिस राउटर की प्रायोरिटी वैल्यू हायर होती है, जिस राउटर की प्रायोरिटी वैल्यू हायर होती है, जैसे फॉर एग्जांपल अगर आप एच एस आर पी में काम कर रहे हो तो वो राउटर आपका होगा क्या, एक्टिव। अगर आप वी आर आर पी में काम कर रहे हो तो वो राउटर होगा आपका मास्टर। अगर आप जी एल पी में काम कर रहे हो तो वो राउटर आपका होगा A V G, active virtual gateway. So जिस राउटर को आप चाहते हो एज अ एक्टिव रखना, एज अ मास्टर रखना, एज अ एवीजी राउटर रखना, उसकी प्रायोरिटी वैल्यू आपको हायर रखनी होती है। मान लो अगर आपने प्रायोरिटी वैल्यू चेंज नहीं किया, प्रायोरिटी वैल्यू चेंज आपने नहीं किया, आपने चेंज नहीं किया और सब पे इक्वल प्रायोरिटी वैल्यू जो हंड्रेड बाय डिफॉल्ट होती है वो चल रही है सब पे, तो फिर टाई ब्रेकर क्या है? टाई ब्रेकर है हाईएस्ट आईपी एड्रेस। तो यहाँ पे आपका प्रायोरिटी वैल्यू आप यूज कर रहे हो 155, या मैं कह रहा हूँ आप जो डिफॉल्ट चलता है वही यूज कर रहे हो, हंड्रेड यहाँ पे चल रहा है, हंड्रेड यहाँ पे चल रहा है, मैंने चेंज किया ही नहीं था। तो फिर टाई ब्रेकर कौन होगा? इस इंटरफेस पे मैं आईपी यूज कर रहा हूँ one ninety two one sixty eight ten dot one और ये है आपका one ninety two one sixty eight ten dot five for example. तो किस इंटरफेस पे हाईएस्ट आईपी एड्रेस है? Are to. तो ये राउटर क्या बनेगा आपका? एक्टिव, और ये राउटर क्या है आपका? Stand by in H S R P. तो ये कॉन्सेप्ट सबके लिए है, H S R P, V R R P, G L B P. सबसे पहले क्या चेक होती है? हाईएस्ट प्रायोरिटी वैल्यू, और अगर टाई होती है प्रायोरिटी वैल्यू को तो टाई ब्रेकर क्या होता है? Highest IP Address.
Priority value.
Okay, तो ये है आपका H S R P, V R R P, G L P P discussion. कुछ और पॉइंट्स हमारे पास है, वेट। यहाँ पे एक कॉन्सेप्ट होता है प्रीएम्प्ट का। प्रीएम्प्ट, इसको आप प्रीएम्पशन भी बोल सकते हो। प्रीएम्पशन कॉन्सेप्ट क्या है? अभी हम लोगों ने ये टोपोलॉजी बनाया था, wait. So by default preemption disable होता है in H S R P and in G L B P. जो प्रीएम्पशन की टेक्निक होती है वो बाय डिफॉल्ट डिसेबल होती है in H S R P, in G L B P. So अगर प्रीएम्पशन की टेक्निक डिसेबल है तो प्रॉब्लम क्या है? प्रॉब्लम क्या है? देखो, जैसे आपने कंबाइन किया, इन दोनों गेटवे को कंबाइन किया, तो आपने H S R P use कर रहे हो आप, एक डिवाइस आपका ये एक्टिव है, दूसरा डिवाइस आपका स्टैंड बाई है, ट्रैफिक आपकी है सारी की सारी ट्रैवल कर रही है, ट्रैफिक आपकी ट्रैवल कर रही है एक्टिव डिवाइस से, एक्टिव डिवाइस आपका डाउन हो गया तो ये पैसिव डिवाइस क्या बन गया? एक्टिव, और ट्रैफिक अब इस गेटवे से जा रही है, अच्छी बात है। बट अगर थोड़ी देर के बाद अगर ये गेटवे आपका फिर से अप हो गया तो, थोड़ी देर के बाद ये गेटवे आपका फिर से अप हो गया तो, तो ये गेटवे का मोड अभी भी क्या होगा, पैसिव ही रहेगा। इस पे आप हायर प्रायोरिटी वैल्यू भी यूज कर रहे हो या हाईएस्ट आईपी एड्रेस भी यूज कर रहे हो, कोई फर्क नहीं पड़ता। अगर ये डिवाइस अप होगा तो इसका स्टेटस पैसिव ही रहेगा। हाईएस्ट प्रायोरिटी वैल्यू होने के बाद भी ये एक्टिव नहीं हो सकता, क्योंकि बाय डिफॉल्ट प्रीएम्पशन की टेक्निक क्या होती है, डिसेबल होती है इन HSRP, इन GLBP। अगर आपने इनेबल किया तो क्या होगा, अगर आपने प्रीएम्पशन की टेक्निक आपने इनेबल की तो क्या होगा, अगर आपने इनेबल की और ये डिवाइस आपका एक्टिव है, ये डिवाइस आपका स्टैंड बाय है, अगर आपका एक्टिव बॉक्स डाउन हुआ, स्टैंड बाय क्या बन गया, एक्टिव। थोड़ी देर के बाद अगर ये बॉक्स आपका अप हो गया और प्रीएम्पशन अगर आपने इनेबल किया है तो ये बॉक्स अगेन क्या बन जाएगा, active. So HSRP GLBP में प्रीएम्पशन डिसेबल होता है, आपको इनेबल करना होता है। VRRP का एक बेनिफिट आपको दिखेगा यहाँ पे कि H-, आपको प्रीएम्पशन की टेक्निक यहाँ पे इनेबल नहीं करनी होती है, बाय डिफॉल्ट VRRP के अंदर इनेबल होता है। अब यहाँ पे जब आप, जब आप यहाँ पे दोनों गेटवे को कंबाइन करते हो, दोनों गेटवे को कंबाइन करते हो और एक वर्चुअल आईपी आप क्रिएट करते हो, मैंने कहा था ये वर्चुअल आईपी हम यूज करते हैं as a default gateway for all LAN computer. तो जब आप ये दोनों, दोनों गेटवे को कंबाइन करके एक वर्चुअल आईपी क्रिएट करते हो, सो उसका एक वर्चुअल मैक एड्रेस बनता है यहाँ पे। अगर आप HSRP प्रोटोकॉल यूज कर रहे हो तो मैक एड्रेस क्या होगा आपका, मैक एड्रेस स्टार्ट होगा जीरो सी जीरो सेवन से। और अगर आप VRRP यूज कर रहे हो तो मैक एड्रेस स्टार्ट होगा फाइव ई जीरो जीरो। और अगर आप GLBP यूज कर रहे हो तो वो स्टार्ट होता है जीरो सेवन बी फोर। तो आप मैक एड्रेस से आइडेंटिफाई कर सकते हो कि कौन सा प्रोटोकॉल आप यूज कर रहे हो for gateway load balancing, HSRP, VRRP या GLBP। अगर आप आईपी वर्जन 6 के साथ काम कर रहे हो, ठीक है, आईपी वर्जन 6 के सिनेरियो में आप काम कर रहे हो, सो आईपी वर्जन 6 सपोर्ट करता है HSRP वर्जन 2 के साथ, VRRP वर्जन 3 के साथ और GLBP के साथ ये इंट्रोड्यूस ही हुआ था। तो ये आपका, ये आपका थ्योरेटिकल पोर्शन है। आई होप ये क्लियर हो गया होगा एवरीवन। कमलकांत, सोमेश्वर, सुमित।
Yes sir.
तो मैं एक टोपोलॉजी क्रिएट कर रहा हूँ फॉर रेस्ट डिस्कशन। अच्छा, ये GLBP के कुछ पॉइंट्स हैं, मैं डिस्कशन नहीं कर रहा हूँ, बट हाँ मैं इस रिकॉर्डिंग में डाल देता हूँ, आप लोग देख सकते हो। हमारा जो टॉपिक है वो HSRP और VRRP इम्प्लीमेंटेशन है। तो मैं एक टोपोलॉजी क्रिएट कर रहा हूँ, वेट।
G N S three आप लोगों ने इंस्टॉल किया है क्या? आप यूज करते हैं? ये लैब आप पैकेट ट्रेसर पे कर सकते हैं, नो प्रॉब्लम। तो मैं यहाँ पे टोपोलॉजी बना रहा हूँ, वेट। ये आपका लैन पोर्शन है, लैन 200, 200, 200.0 का नेटवर्क मैं यूज कर रहा हूँ, लैन साइड नेटवर्क। और ये जो आर थ्री आप देख रहे हो, आर थ्री ये आपका लैन पीसी है, ठीक है। मैं इसको यूज कर रहा हूँ as a LAN PC, LAN hyphen PC. WAN portion, ये जो पोर्शन है आपका वैन पोर्शन, तो इधर मैं आईपी एड्रेस यूज कर रहा हूँ ten dot one dot twenty three का नेटवर्क। लैन इंटरफेस पे मैं आईपी यूज कर रहा हूँ one ninety two one sixty eight, wait, two hundred का नेटवर्क हम लोग यूज कर रहे हैं ना, two hundred, two hundred, two hundred dot one slash twenty four.
और ये गेटवे आपका 200 200 200.2। यहाँ पे कम गेटवे को कंबाइन करने के बाद मैं एक वर्चुअल आईपी क्रिएट करने वाला हूँ। वर्चुअल आईपी मैं ले रहा हूँ क्या, 200 200 200 254। ये वर्चुअल आईपी आपको यूज करना है, ये वर्चुअल आईपी आपको यूज करना है as a default gateway for LAN computer 254। तो इसको मैं यूज कर रहा हूँ as a default gateway IP. Outside R four आपका ये आर फोर, यहाँ से आप, यहाँ पे आप एक लूप बैक क्रिएट कर सकते हो टेस्टिंग के लिए। सोमेश्वर, कमलकांत, सुमित, कोई प्रॉब्लम है इस टोपोलॉजी में एवरीवन?
No sir. No.
पहले मैं इस टोपोलॉजी को प्रिपेयर कर लेता हूँ, उसके बाद चलते हैं। वेट, बेसिक कॉन्फ़िगरेशन मैं पहले कर रहा हूँ। R one, R two, R three and R four router है, उसे पहले कॉन्फ़िगर कर लेते हैं, उसके बाद चलते हैं इम्प्लीमेंटेशन पे। मैंने आपसे कहा आर थ्री को मैं यूज कर रहा हूँ as a, as a LAN PC. R four आपका I S P router की तरह एक्ट कर रहा है, I S P network है इधर ये आर फोर। मैं कॉन्फ़िगरेशन स्टार्ट कर रहा हूँ, बेसिक कॉन्फ़िगरेशन राउटर पे आपको I P address configuration करना आता है, तो मैं आर वन से स्टार्ट कर रहा हूँ। दो इंटरफेस आपको दिख रहे हैं, fast ethernet zero slash zero, two hundred, two hundred, two hundred dot one, mask, no shut down. एक इंटरफेस आपका जो पब्लिक फेसिंग इंटरफेस है, ten dot one dot twenty three dot one, two five five, no shut down. Exit किया आपने, show IP interface brief. Now यहाँ पे आते हैं R two router, interface fast ethernet zero slash zero, two hundred, two hundred, two hundred dot two, mask, no shut down. Now interface fast ethernet zero slash one, twenty three dot two मैं यहाँ पे कॉन्फ़िगर कर लेता हूँ, no shut down, show IP interface brief. Now R three जो आपका लैन मशीन की तरह मैं इसे यूज कर रहा हूँ, आर थ्री राउटर आपका होस्ट नेम पहले आप इसे दे दो, host name LAN PC, interface fast ethernet zero slash zero, two hundred two hundred two hundred dot ten, two five five two five five two five five dot zero, no shutdown. तो ये एक लैन मशीन की तरह है, एक इंटरफेस वहाँ पे जिसपे मैंने आईपी एड्रेस कॉन्फ़िगर कर लिया और गेटवे की एंट्री आपको करनी होगी जैसे आप कंप्यूटर के अंदर करते हो। तो कमांड यहाँ पे क्या होती है, पहले तो आप नो आईपी राउटिंग कमांड आप यूज कर लो। नो आईपी राउटिंग कमांड से मैं क्या कर रहा हूँ, जो राउटिंग का फीचर होता है इस राउटर पे वो मैं हटा रहा हूँ। तो एक नॉर्मल डिवाइस की तरह मैं इसे यूज कर रहा हूँ, एक डिवाइस जिस पे एक इंटरफेस है और उस पर मैं गेटवे सेट कर रहा हूँ। कमांड क्या होती है, IP default gateway, wait, default IP, wait, default gateway. Gateway क्या है आपका, अभी मैं गेटवे क्या ले रहा हूँ, two hundred two hundred two hundred dot, मैं मैनुअली डिसाइड कर रहा हूँ कि अभी गेटवे आपका वन है, ये मैं मैनुअली बता रहा हूँ इसको। अभी मैं H S R P V R P discussion नहीं कर रहा हूँ, ठीक है। सो अभी मैंने गेटवे मैनुअली सेट किया कि two hundred two hundred two hundred dot one, यानी आर वन से ट्रैफिक जाना चाहिए। सो मैं यहाँ, मैं यहाँ पे आ रहा हूँ आर वन राउटर पे। अच्छा आर फोर भी कॉन्फ़िगर कर लेते हैं। ये आपका fast ethernet zero slash zero, ten dot one dot twenty three dot ten, मैं यहाँ पे कॉन्फ़िगर कर लेता हूँ नो शट डाउन, और यहाँ से एंट्री कर लेते हैं। वेट, पहले मैं आर वन से एंट्री कर लेता हूँ, एक डिफ़ॉल्ट राउट क्रिएट कर लेता हूँ towards I S P, any network any mask ten dot one dot twenty three dot ten, ये आपका राउटर का आईपी एड्रेस है, नेक्स्ट हॉप आईपी। मैं आ रहा हूँ R, R two, R two से भी मैं डिफ़ॉल्ट राउटिंग कर रहा हूँ I S P towards I S P, any network any mask, next hop क्या है आपका twenty three dot ten. And for return traffic मैं आर फोर पे एंट्री कर लेता हूँ। मैं आर फोर पे बैठा हूँ और मैं कह रहा हूँ कि अगर किसी को, मैं आर फोर बैठा हूँ, मैं कह रहा हूँ अगर किसी को भी इस टू हंड्रेड नेटवर्क पे जाना है तो आप गेटवे डिसाइड कर सकते हो। तो मैंने यहाँ पे डिफाइन किया दो गेटवे, मैंने कहा one ninety eight two hundred two hundred two hundred dot zero mask. अगर किसी को इस नेटवर्क पे जाना है तो पहला गेटवे है ट्वेंटी थ्री डॉट वन और एक और है मेरा ट्वेंटी थ्री डॉट टू। तो ये मैंने दोनों गेटवे की एंट्री यहाँ से कर ली। बेसिक मैंने कॉन्फ़िगरेशन किया है। Someshwar, Sumit, Kamalkant, everyone, any problem in basic configuration?
No sir.
नाउ मैं आर वन से अगर मैं आर थ्री, आर थ्री से अगर मैं ट्रैफिक इनिशिएट करूँ, मैंने मैनुअली सेट किया है डिफ़ॉल्ट गेटवे, तो अगर मैं यहाँ से पिंग करूँ ten dot one dot twenty three dot ten, मैं आउटसाइड जो राउटर है उसको मैं पिंग करने की कोशिश कर रहा हूँ, पिंग करने की कोशिश कर रहा हूँ मैं आउटसाइड जो राउटर है, मुझे रिप्लाई आ रही है, ट्रैफिक ट्रैवल कर रही है, ट्रैफिक ट्रैवल कर रही है। अगर मैं ट्रेस आउट करूँ, देखूँ ट्रैफिक मेरी किधर से जा रही है, ट्वेंटी थ्री डॉट टेन पे जाने के लिए गेटवे कौन सा है, गेटवे कौन सा है, two hundred two hundred two hundred dot one. ये आपने सेट किया था, याद है आपने कॉन्फ़िगरेशन किया था आईपी डिफॉल्ट गेटवे। अगर आपको चेंज करना है आप चेंज कर लो, आपको लगता है ये गेटवे नहीं होगा, मान लो आर वन आपका डाउन हो गया, अब आपको दूसरे गेटवे की एंट्री करनी है, two hundred two hundred dot two, done. अब आप ट्रैफिक इनिशिएट करो, अब मैं फिर से पिंग कर रहा हूँ ट्वेंटी थ्री डॉट टेन को, रिप्लाई मुझे आ रही है, और गेटवे क्या है अब अगर मैं ट्रेस आउट करूँ तो अब किधर से आ रहा है सुमित, two hundred two hundred two hundred dot two. तो मैं ये जो टास्क है ये मैं मैनुअली करना नहीं चाहता कि ये गेटवे डाउन हो रहा है फिर मैं दूसरे गेटवे, गेटवे की एंट्री मैं कर रहा हूँ as a default gateway LAN computers को, तो ये टास्क मैं नहीं करना चाहता, ठीक है। तो मैं पहले ये गेटवे, अच्छा रहने दें, छोड़ो आप इसको, बट आई होप ये टास्क क्लियर हो गया होगा। अब मैं आ रहा हूँ इस R two, R one and R two router पे, और मुझे इस टोपोलॉजी में इम्प्लीमेंट करना है क्या, H S R P and V R R P. तो मैं ये टास्क मैनुअली नहीं करना चाहता कि एक गेटवे डाउन हो रहा है फिर सारे कंप्यूटर्स पे मैं गेटवे की आईपी चेंज कर रहा हूँ, ये टास्क मैं स्टैटिकली नहीं करना चाहता। तो यहाँ पे हम लोड बैलेंसिंग प्रोटोकॉल यूज कर रहे हैं और H S R P V R P हमारा टॉपिक है। सो इन, इन दोनों गेटवे को, मेरा पॉइंट ये है कि मैं इन दोनों गेटवे को कंबाइन कर रहा हूँ, कंबाइन कर रहा हूँ और कंबाइन करके मैं एक वर्चुअल आईपी क्रिएट कर सकता हूँ। इस टॉपिक को यहाँ से कंटिन्यू करते हैं ऑन मंडे। ओके कमलकांत, सोमेश्वर, सुमित, क्योंकि हम लोग कंप्लीट नहीं कर पाएंगे, ठीक है।
ठीक है sir.
Everyone, Sumit, Someshwar, clear everyone?
Yes sir.
इस टॉपिक को यहाँ से कंटिन्यू करते हैं H S R P V R R P implementation on Monday. Bye guys, take care, good night everyone.
Good night sir.
Bye everyone, bye bye everyone.
Good night sir.